Hello hello hello, welcome to compare car series. आज हम कंपेयर कर रहे हैं Tata Safari और grandvitara को। दोनों Cars के बेस्ट एंड वर्स्ट फीचर्स देखेंगे और एंड में कंक्लूड करेंगे कि किसको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए इन दोनों में से, और इन दोनों गाड़ियों का सबसे बेस्ट और Value for Money model भी देखेंगे। तो एंड तक बने रहिए। अभी चालू करते हैं Tata Safari के बेस्ट फीचर्स के साथ। सो, Tata Safari की सबसे अच्छी बात है कि वो बाहर से एकदम रफ एंड टफ स्ट्रॉन्ग दिखती है, मस्कुलिन दिखती है और अंदर से एकदम प्रीमियम और पॉश दिखती है। इसके साथ ये एक बहुत ही पावरफुल गाड़ी है और जब ये रोड पे चलती है तो अपनी प्रेजेंस दिखाती है। स्ट्रॉन्ग है और सेफ है। इसके साथ टाटा ने अपनी सर्विस भी काफ़ी अच्छी कर ली है और अब हर गली नुक्कड़ में टाटा का सर्विस सेंटर आपको मिल जाएगा। सो तो काफ़ी ही इजीली एसेसेबल सर्विस भी है। अब आ जाते हैं विटारा के बेस्ट फीचर्स पर। तो maruti की गाड़ियों का बेस्ट फीचर तो सबसे पहले वही होता है कि इनका पिकअप बहुत अच्छा होता है, ये बहुत इजी टू ड्राइव होती हैं और सिटी ड्राइव के लिए एप्ट गाड़ियाँ होती हैं। इसके साथ Maruti Vitara के साथ हाइब्रिड टेक्नोलॉजी ला रहा है, तो उन सब के लिए जो अभी एकदम इलेक्ट्रिक Cars पे कन्वर्ट नहीं हो पा रहे हैं, रिलाई नहीं कर पा रहे हैं, उनके लिए ये बहुत ही अच्छी चीज़ है कि आप एक स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड कार ले सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको माइलेज भी काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। इसके साथ विटारा में आपको 360 डिग्री कैमरा भी मिल रहा है और पर्सनली मुझे फील हुआ टेस्ट ड्राइव लेते टाइम कि कैबिन जो था वो काफ़ी साइलेंट भी था। तो ये तो हो गए विटारा के बहुत ही बढ़िया बढ़िया बेस्ट फीचर्स। अब आ जाते हैं सफारी की बुराइयों की तरफ। तो जो सफारी का इंफोटेनमेंट स्क्रीन है वो लैग करता है, चाहे गूगल मैप्स चला लो चाहे म्यूज़िक चला लो, ये हमेशा लैग करेगा। सो ये एक कमी है सफारी की। उसके साथ 360 डिग्री कैमरा नहीं है, जो कि एक बहुत बड़ी कमी है सफारी की। इसके साथ विटारा में क्या कमियां हैं? विटारा में तो वो ही कमियां हैं जो maruti की हर गाड़ी में होती है। इंटीरियर जो है वो इकोनॉमिकल दिखता है, पार गाड़ी में इतनी है नहीं। जो रियर सीट में स्पेस है वो काफ़ी कम है और जो सनरूफ के शेड का मटेरियल यूज़ किया है वो काफ़ी थिन है, तो जो सनलाइट है वो पास होगी कैबिन में। तो ये तो हो गए दोनों गाड़ियों के बेस्ट एंड वर्स्ट फीचर्स। अब फाइनल वर्डिक्ट में पहले आपको अपने आप से खुद से पूछना पड़ेगा कि मैं गाड़ी क्यों खरीद रहा हूँ, मेरा यूज़ क्या है गाड़ी का।
क्योंकि अगर आपका गाड़ी का यूज़ ये है कि आप उस गाड़ी में बहुत रोड ट्रिप्स पे जाने वाले हैं, बहुत हाईवे पे चलाने वाले हैं और आपको एक स्ट्रॉन्ग और पावरफुल गाड़ी चाहिए तो आप सफारी के साथ जाइए। पर अगर आपकी 90 परसेंट सिटी में ही गाड़ी चलने वाली है और आपको एक अच्छी माइलेज वाली गाड़ी चाहिए तो फिर आप विटारा के साथ जाइए। तो इसलिए दोनों गाड़ियाँ अच्छी हैं, पर based on your use of the car आपको डिसीजन लेना है। इसके साथ एज प्रॉमिस दोनों का Value for Money model भी बता रही हूँ। सफारी का चेकआउट कीजिए एक्स एम एस वेरिएंट और विटारा का चेकआउट कीजिए alpha variant. That's it for today's video. Next video में मिलती हूँ। सजेशंस दीजिए और कि क्या देखना चाहते हैं।